ओम पवन पुत्र हनुमान महाराज की जय हो। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों, हनुमान चालीसा की सौगंध खाकर कहता हूं, तुम्हारा एटीट्यूड दूर होगा, क्योंकि आने वाला समय में आपके ऊपर हनुमान जी का विशेष आशीर्वाद होगा। अगर आज नहीं देखा तो बहुत पछताओगे। चलिए सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जय बालाजी अवश्य लिख दीजिएगा। दोस्तों, कहते हैं ना, समय बड़ा बलवान होता है। जब किसी मनुष्य का समय अच्छा चल रहा होता है तो उसके जीवन में सब कुछ अच्छा होता है। वह कोई भी काम करता है तो चाहे उसमें कितना ही जोखिम क्यों ना, कितनी ही मुश्किलें क्यों ना आ जाएं, उसे कितनी ही रिस्क क्यों ना लेनी पड़ी, लेकिन यदि उसका समय अच्छा है तो वह काम उसका पूरा हो जाएगा, उसे काम में उसे सफलता अवश्य मिलेगी। लेकिन जब मनुष्य का समय खराब चल रहा होता है तब मनुष्य चाहे कितना ही जोर लगा ले, चाहे कितनी ही कोशिश है क्यों ना कर ले, लेकिन दोस्तों उसके जीवन में कहीं ना कहीं कोई ना कोई मुश्किलें एवं मुसीबतें आ ही जाती हैं। हम जानते हैं बेटा, तुम्हारे जीवन में पिछले कुछ समय से बहुत बुरा समय चल रहा है। तुमने बहुत कुछ देखा है, बहुत कुछ जिला है, लेकिन बस अब तुम्हें और परेशान होने की और दुख देखने की कोई आवश्यकता नहीं है बेटा। आज मैं तुम्हारी पूरी जिंदगी बदल दूंगा। जितना दुख तुम्हें अपने जीवन में देखना था तुमने देख लिया, लेकिन अब जो आने वाले अगले 24 घंटे हैं उनमें केवल और केवल खुशियां ही खुशियां तुम्हारे घर आएगी। दोस्तों, गुरुदेव कहते हैं मनुष्य को हमेशा अपने कर्म में लगा रहना चाहिए, यानी कि दोस्तों मनुष्य को कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए, उसे सदैव केवल और केवल अपने कर्म करनी चाहिए। यदि आपने कोई काम करने की ठान ली है, आपने सोच लिया है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं यह काम कर कर रहूंगा, तो आपके दोस्तों फिर चैन की सांस नहीं लेना है जब तक आपका वह काम पूरा ना हो जाए, जब तक आपको अपने खुशियों के अनुसार परिणाम न मिल जाए, तब तक दोस्तों आपके पीछे मुड़कर नहीं देखना है। आप लड़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, एक न एक दिन आपके सारे काम बहुत आसानी से पूर्ण होंगे। मनुष्य का जीवन संघर्षों से ही गुजरता है। बिना संघर्ष के मनुष्य अपने जीवन में कुछ भी हासिल नहीं कर सकता। इसीलिए यदि आपकी जीवन में भी कुछ मुश्किलें आ रही हैं, मुसीबतें आ रही हैं, तो आपको उनसे डरना नहीं है, आपको उनसे लड़ना है और उनका सामना करते हुए जीवन में आगे बढ़ाना है। तब जाकर आपको शांति की नींद आएगी, खुशियों की नींद आएगी। दोस्तों, आपको बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे में आपके दुश्मन आपको रोकने का हर एक प्रयास करेंगे जो उनसे बन पाएगा। वह पूरी कोशिश करेंगे कि वह आपके काम बिगाड़ सके, वह आपको बदनाम कर सके, या फिर वह आपका नाम मार्केट में खराब कर सके। आपका दुश्मन पूरी कोशिश करेगा आपको बर्बाद करने के लिए, लेकिन आपको डटे रहना है, अड़े रहना है। आपको अपना जो विचार है, आपने एक बार जो ठान लिया है, उसे पथ पर आगे बढ़ते रहना है।
तो आप जीवन में बहुत आगे तक जाओगे। लेकिन दोस्तों, यदि भूल कर भी आपने एक बार पीछे मुड़कर देख लिया, भूल कर भी यदि दोस्तों अपने अपने कदम पीछे ले लिए या आप डर गए, तो यह दुनिया ऐसी है कि यह आप पर हावी हो जाएगी। यह दुनिया दोस्तों आपको परेशान कर कर रख देगी, आपको कहीं का नहीं छोड़ेगी। इसीलिए दोस्तों, गुरुदेव आपको बार बार यही बात कहते हैं कि जीवन में लड़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, क्योंकि जो हार मान लेगा उसे यह दुनिया नाकाम नाकारा घोषित कर देगी। पारिवारिक जीवन दोस्तों, इन दोनों आपका काफी अच्छा रहेगा। कुछ छोटे मोटे मतभेद परिवार वालों के साथ हो सकते हैं, लेकिन वह समय समय पर दूर हो जाएंगे। तो आपको बस कुछ विशेष महत्वपूर्ण सावधानियां का ध्यान रखना होगा, जो कि आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इसीलिए दोस्तों, थोड़ा समय निकालना और इस वीडियो में अंत तक बने रहना ताकि आपको सारी की सारी बात सही तरीके से समझ आ सके। दोस्तों, गुरुदेव कहते हैं, यदि हमको अपने हाथों में पकड़ना चाहेंगे तो हम उसे पकड़ नहीं सकेंगे। जी हां दोस्तों, उसे बहाने दीजिए, वह अपना रास्ता खुद बनाएगा। हमारी जिंदगी में भी कभी कभी ऐसे हालत ए जाते हैं जब हमें समझ नहीं आ रहा होता कि आखिर जिंदगी में चल क्या रहा है। लोग हमें छोड़कर चले जाते हैं, हम अकेले हो जाते हैं। बार बार असफलताएं हमें चारों ओर से घर लेती हैं और कहीं पर भी आगे बढ़ाने का कोई रास्ता में नजर नहीं आता। ऐसे समय में दोस्तों, गुरुदेव कहते हैं, आप ज्यादा कुछ मत करिए, केवल शांति से बैठ जाइए, चित्त लगाकर, मां लगाकर भगवान का नाम लीजिए, समय आएगा, जिंदगी अपना रास्ता खुद बनाएगी और आपको अपने सभी प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। बात समझ आई हो तो लाइक कर कर राधे राधे जरूर लिख देना। आने वाले अगले चार दिनों में आपको नए नए लोगों के साथ मुलाकात करने का अवसर मिलेगा। जी हां दोस्तों, कई सारे नए नए लोग आपके जीवन में आएंगे। नए नए लोगों के साथ उठाना, बैठना, घूमना, फिरना हो सकता है। ऐसे में दोस्तों, आपको जरा संभल कर रहने की सलाह दी जाती है, क्योंकि आपके कुछ अपने लोगों में आपके ही कुछ अपने दुश्मन भी छुपे हुए हैं। जी हां दोस्तों, किसी की भी तरफ यदि आप मित्रता का हाथ आगे बढ़ा रहे हैं तो पहले देख लेना, कहीं उसके हाथ में दुखी की लकीर तो नजर नहीं आ रही। क्योंकि दोस्तों, इन चार दिनों में लोग आपको अपनी बातों में फंसाकर आपको अपने जहां से मिले कर आपको लूटने का प्रयास कर सकते हैं। पढ़ाई के प्रति आपके रक्त में कमी आएगी। यदि आप विद्यार्थी हैं तो हमारी सलाह आपको नहीं रहेगी कि आप दोस्तों, समय ए गया है, आप इधर उधर भटकना छोड़ दीजिए। अब आपको अपना पूरा फोकस, अपना पूरा ध्यान अपनी पढ़ाई पर लगाना चाहिए। मां लगाकर आपको आगे बढ़ाने के बारे में सोचना चाहिए। साथ दोस्तों, यदि आपके बिजनेस में कोई आपका विरोधी है तो इन चार दिनों में उससे बचकर रहना, क्योंकि वह पुराने गड़े मुर्दे उखड़ेंगे और पुरानी बातों को लेकर आपसे विवाद कर सकते हैं।
परंतु दोस्तों, इस दिन आपको फिजूल के बाद विवादों से दूर रहना है, बचकर रहना है, अन्यथा आपकी छवि खराब हो सकती है। उसी के साथ खुद को फिट रखने के लिए, तंदुरुस्त रखने के लिए, अपने स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए इस दिन आपको थोड़ी योग एक्सरसाइज करनी होगी। दोपहर के समय थोड़ा आराम करें, सुबह शाम के समय थोड़ी योग एक्सरसाइज करते रहे। उसी के हेलो दोस्तों, यदि आप स्वयं का खुद का कुछ नया कम शुरू करना चाहते हैं तो आपके मां में दोस्तों कुछ नकारात्मक विचार आ सकते हैं। आप सोचेंगे कि अरे ये कम तो मेरे बस का नहीं है। दोस्तों, गुरुदेव बहुत शानदार उदाहरण देते हैं। एक छोटा सा दीपक जब जलता है तो पूरे कमरे के अंधियारे को समाप्त कर देता है। एक छोटे से दीपक का आकार बहुत छोटा होता है, परंतु वह अंधकार बहुत बड़ा मिटा सकता है। इसी प्रकार दोस्तों, आपका आकार छोटा है, आप दुबले हैं, पतले हैं, आपने काबिलियत कम है या ज्यादा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपके अंदर भी गुस्सा है, आपके अंदर भी एक जुनून है जिससे कि आप इस दुनिया में सबसे बड़ा मुकाम खुद के लिए बना सकते हैं। इसीलिए दोस्तों, खुद को अंडरस्टीमेट मत करिए कि मैं तो यह कम नहीं कर सकता, मैं तो हूं इस कम के लिए। कोई बड़ा व्यक्ति चाहिए, ये गलती, ये ख्याल अपने अंदर से निकल दीजिए। साथ ही दोस्तों, आने वाले अगले इन चार दिनों में आपके पार्टनर, आपके जीवन साथी की आपके साथ बहसबाजी हो सकती है। आपकी कोई बात उन्हें पसंद नहीं आएगी या यूं कहें कि समझ नहीं आएगी, जिसके चलते आप दोनों के बीच कोई छोटा मोटा बहसबाजी हो सकती है, कोई छोटा मोटा विवाद भी हो सकता है। समय रात है दोस्तों, आपको सारी स्थितियों पर काबू पाना होगा, अन्यथा हालत बाद से बदतर हो सकते हैं। उसी के साथ दोस्तों, आज आप अपने आप को आक्रोश में ना रखें। जी हां दोस्तों, आपकी आदत है कि आप छोटी मोटी बातों पर बहुत ज्यादा गुस्सा कर जाते हैं। जरा जरा सी बातें आपको चुभ जाती है और छोटी छोटी बातों में आपको बहुत क्रोध है जाता है। का तो दोस्तों, आने वाले अगले इन चार दिनों में हमारी सलाह आपको यही रहेगी कि आप खुद को प्रसन्न रखने का प्रयास करें, खुद को खुश रखने की कोशिश करें। गुस्से से आप जितना दूर रहोगे, गुस्से से आप जितना खुद को बचा कर रखोगे, आपके लिए उतना ही बेहतर रहेगा। सारे दोस्तों, जो लोग जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, उन्हें बता दें, आने वाले अगले चार दिनों में कम के सिलसिले में कहीं बाहर जाना पड़ सकता है। जी हां दोस्तों, आपके बॉस आपको कहीं बाहर भेजेंगे, ऐसे में आपके लिए ना जाए। जी हां दोस्तों, कोई यात्रा पर जा रहे हैं तो अपने साथ एक हनुमान चालीसा अवश्य रखें। जी हां दोस्तों, हनुमान चालीसा साथ लेकर जाने से आपके कामों में ए रही बाद आए, वो आपके ऊपर आने वाले समस्त संकट का कोई बड़ी खुशखबरी ए सकती है। यदि आपके विवाह की बात बहुत लंबे समय से चल रही थी तो अब आपका विवाद आई हो सकता है, या फिर परिवार में कुछ बच्चे हैं जिन्होंने कहीं जॉब के लिए इंटरव्यू दिया था, किसी परीक्षाओं के लिए तैयारी कारी थी, तो उन्हें सफलता मिल सकती है।
कैसे ना कैसे कहीं से भी दोस्तों, परिवार में कोई बड़ी खुशी का माहौल बनने वाला है। सारे दोस्तों, इस दिन आप अपने आप को बहुत उदास पाएंगे, क्योंकि दोस्तों पुराने कुछ कम पुराना बिता हुआ समय आपको याद आ सकता है, जिसके कारण वर्ष आपके मां में एक नकारात्मक विचार चलते रहेंगे, आपके मां में फिजूल की बातें चलती रहेंगी और आप उन चीजों को भुला नहीं पाएंगे, ना ही उनसे बाहर आ पाएंगे। ऐसे में दोस्तों आपको बता दें, चार दिनों में आप अकेले बिल्कुल भी ना रहे, क्योंकि डिप्रेशन और नकारात्मक शक्ति आप पर हावी होने वाली है। आपको किसी अच्छे मित्र की या फिर किसी अच्छे साला की आवश्यकता है, तो अपना ज्यादा से ज्यादा समय आप किसी मित्र के साथ बीते हैं, किसी ऐसे व्यक्ति के साथ बीते हैं जिसके साथ समय बिताकर आपके मां को भी सुकून मिलता हो। उपाय की दी बात करें दोस्तों, तो अगले चार दिनों में जरूरतमंद व्यक्तियों की सहायता करना आपको लाभ मिलेगा। जो यह सोचता है कि भगवान मेरे साथ है और मेरी ओर से स्वयं भगवान लड़ रहे हैं, तो मुझे चिंता करने की कोई बात नहीं है, वो जिंदगी में बहुत आगे जाता है। परिवार संबंधित उचित व्यवस्था बनाए रखने में आपका समय व्यतीत होने वाला है। देखिए, आपके ऊपर परिवार की जिम्मेदारियां हैं, इस बात में कोई दो राय नहीं है, लेकिन आप एक व्यवस्था बनाया कि क्या कम कब होना चाहिए और परिवार वालों के लिए क्या सुविधा कैसी होनी चाहिए। यह व्यवस्था आपके पारिवारिक जीवन के एक होने की वजह बनेगी। युवा वर्ग अपनी पढ़ाई और कैरियर से संबंधित गतिविधियों को बड़ी गंभीरता से लेंगे, लेकिन आपकी यही आदत है कि जब चीज नजदीक आती है, परीक्षा नजदीक आती है, तो आप उसमें भीड़ जाते हैं। लेकिन जब आपको ऐसा लगता है कि यह चीज अभी बहुत दूर है तो आपका मान नहीं लग पाता। लेकिन शुरू से ही अगर हम चीजों को संभालते चलेंगे तभी तो अंत में वो व्यवस्थित हो पाएगी। वरना एग्जाम से पहले तो आपके घर पर बहुत लौढ़ा। इसलिए हमारा अनुभव आपसे यही कहने का कहता है कि चीजों को व्यवस्थित करके चलिए, समय के साथ लेकर के चलिए, और बाहरी व्यक्ति और दोस्तों की सलाह की वजह से आप कुछ गलत निर्णय ले सकते हैं, इतना ध्यान रखिएगा। कई बार दोस्तों ऐसा हो जाता है कि हम सोचते हैं कि यह मेरा अपना है और ये मुझे कभी गलत सलाह नहीं देगा। अब नतीजा क्या निकलता है? अक्सर वही सलाह गलत निकलती है, क्योंकि लोग हमें आगे बढ़ते नहीं देख सकते, तो वह कोशिश करते हैं हमारे कामों में तंग अड़ाने, किसी तरह खुद कुछ नहीं कर सकते। इसीलिए वह चाहते हैं कि हम भी कुछ ना कर पाए, लेकिन इनके इरादों पर पानी फिरते हुए हमें सभी से आगे निकल जाना है। आपकी जो एडवर्टाइजमेंट व्यापार की मार्केट में चल रही है, उसमें थोड़ा सुधार आपको करना चाहिए। संभावना पूरी पूरी नजर आ रही है। साथ ही साथ दोस्तों, संभावना यह भी है कि किसी संपर्क द्वारा आपको महत्वपूर्ण समाचार प्राप्त हो। एक गोपनीय खबर बताने जा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा दोस्तों।
कोई एक ऐसा व्यक्ति है जो आपको बहुत बड़ा मुनाफा करवा सकता है। अगर आप लोन लेने के चूक है तो आपका लोन वह करवा सकता है। अगर आप व्यापार में किसी अनुभव या मार्गदर्शन की सलाह में द इंतजार में द, तो वह भी आपको व्यक्ति प्राप्त कर सकता है। तो कुल मिलाकर के वह व्यक्ति होगा तकरीबन छह फीट का और उसका नाम एस से शुरू होने वाला है। जो भी ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आए उसका आदर सम्मान करिएगा, उसकी बातों को बहुत ध्यान से सुनिएगा, उसके मार्गदर्शन पर चलिएगा। वह आपके बहुत कम आने वाला है। उसकी उम्र तकरीबन 22 वर्ष से लेकर के 28 वर्ष के बीच रहने वाली है और वह व्यक्ति आपकी झोली भरने वाला साबित होगा। यह गोपाल खबर हम आपको बहुत शांति से बता रहे हैं और इस बारे में आपको किसी के साथ जिक्र नहीं करना है। विद्यार्थी वर्ग परीक्षा प्रतियोगिता तैयारी करें, मेहनत करें और अब जुड़ जाए। समय ज्यादा बचा नहीं है। आपको भी यह बात समझ ली होगी। कार्य क्षेत्र में कुछ महत्वपूर्ण लोगों के साथ मीटिंग आपकी हो सकती है, जो आगे बड़े बड़े ऑर्डर आपको प्राप्त करवाई थी। कम को समय पर पूरा करना आपकी काबिलियत पर निर्भर करता है, यह बात ध्यान रखिएगा। सरकारी सेवारत कार्यों को भी महत्वपूर्ण तरीके से आप करें, इस वजह से अतिरिक्त व्यस्तता बनी रहेगी। साथ ही साथ दोस्तों, यह जो समय है यह मौसम बदल रहा है और आपके जीवन में परिवर्तन आना तय है। अपने व्यापार में कुछ नई तकनीकी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। आगे वीडियो में सावधानियां बताने जा रहे हैं और अंत में तो दो उपाय भी हैं, तो थोड़ा सा समय निकलकर वीडियो को कृपया करके अंत तक जरूर देखें। अपनी कार्यशैली व योजनाओं को व्यवस्थित रूप से आप संपन्न करने में सफल रहेंगे, लेकिन किसी की गलत सलाह एकदम से आपको भ्रमित कर देगी। कई बार ऐसा होता है, हमारा कम अच्छा चल रहा होता है, हमने जो निर्णय लिए हैं वह अच्छे कारगर साबित हो रहे होते हैं, लेकिन कोई व्यक्ति आता है और हमारे मां में यह बात डाल जाता है कि यह चीज इस तरह से करेंगे तो फायदा ज्यादा होगा, या फिर ये चीज इस तरह से करने पर गलती हो रही है तो आगे नुकसान हो सकता है। अब मां में हमारे भ्रम जाग जाता है, हम उसकी बात मान लेते हैं, थोड़ा बहुत बदलाव कर लेते हैं, नतीजा क्या निकलता है, परिस्थितियों और बिगड़ जाती है। तो कुल मिलाकर आपको अपनी योग्यता पर भरोसा रखना है कि जो मैंने किया है, जो मैंने सोचा है, वह अपने बाल ब्यूट पर सोचा है। अब जीतूंगा तो भी जिम्मेदार मैं कहूंगा, तो भी जिम्मेदार मैं कहूंगा। किसी और के बातों में आकर, किसी और के कहने को मानकर हमें अपना निर्णय को नहीं बदलना है, क्योंकि लोग तो हमें गिरना चाहते हैं, वो कभी नहीं चाहते कि आप सफल हो। आपकी मेहनत और परिश्रम का उचित परिणाम आपको तभी मिलेगा जब आप खुद के बनाए गए रास्ते पर चलेंगे। देखिए, एक बात ध्यान रखिएगा, पानी की बूंद जब समुद्र में होती है तो उसका कोई अस्तित्व नहीं होता, लेकिन वही पानी की बूंद जो पत्तों पर होती है तो मोती की तरह चमकते हैं। यानी जब हम भीड़ में रहते हैं तो हमारा कोई अस्तित्व नहीं होता, लेकिन भीड़ से हटकर अलग हम कुछ अपने दम पर करते हैं तो लोग हमें जानते हैं, हमारे नाम से हमें पहचानते हैं, हमारा अलग सम्मान होता है, हमारा अलग नाम बनता है। इतना ध्यान रखिएगा, कम के दिखता की वजह से मानसिक तनाव थोड़ा बहुत रह सकता है, लेकिन यह सामान्य बात है, यह सब चलता रहता है। दूसरों से ना कहना भी आपको सीखना है। इतना आप ध्यान रखिए, कई बार ऐसा हो जाता है, चाहे कोई महिला हो या पुरुष हो, है वह आपको भावनाओं में बहा करके कोशिश करते हैं कि आप उनके लिए हां कर दे, क्योंकि उन्हें पता है अब बड़े मासूम हैं, आपके सामने थोड़ा बहुत गिड़गिड़ाएंगे तो आप बहुत जल्दी मान जाएंगे और आप अपना कम छोड़कर उनके कम में लग जाते हैं। देखिए, जिंदगी में मदद करना बुरी बात नहीं है, लेकिन जो लोग आपका इस्तेमाल कर रहे हैं उनसे दूर रहना बहुत जरूरी है। तो समय अगर दुरुपयोग हो रहा है, अगर वहां जाकर आपको कुछ हासिल नहीं होगा तो ना कहना सीखिए। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि सही समय की प्रतीक्षा करके स्वयं को मूर्ख मत बनाइए, क्योंकि सही समय तभी आएगा जब उसे सही बनाने के लिए आप प्रयत्न करेंगे। मित्रों, अपने जीवन में हमेशा ध्यान रखिएगा कि यदि आप सही वक्त का इंतजार करेंगे तो खुद को खर्च कर बैठेंगे, लेकिन यदि आपने सही समय लाने में खुद को खर्च कर दिया तो आप जीवन में बहुत कीमती हो जाओगे। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए बात करते हैं कि आने वाले 24 घंटे कैसे रहने वाले हैं। मित्रों, आपको किसी समस्या का समाधान बहुत ही जल्द मिलेगा। जीवन में जो समस्याएं चल रही थीं वह बहुत ही जल्दी दूर होंगी और परिवार से आपको मदद मिलती रहेगी। हम बता देते हैं कि महिलाएं कपड़े और गहने खरीदने में बहुत बढ़िया दिलचस्पी दिखाएगी, लेकिन इस वक्त आपको एक सलाह दी जाती है कि खर्चा उतना ही करें जितनी आपकी क्षमता है, पैर उतने ही फैलाएं जितना बड़ा चादर है। मित्रों, घर में धार्मिक आयोजन की योजना बन सकती है। मित्रों कहते हैं कि सप्ताह में कम से कम एक बार या महीना में कम से कम एक बार घर में कोई धार्मिक आयोजन करना चाहिए। इससे घर में सुख शांति बनी रहती है। मित्रों, आप चाहे तो सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं, सत्यनारायण भगवान की कथा करवा सकते हैं, या फिर ग्रह शांति हवन भी करा सकते हैं। शास्त्रों में भी बताया गया है कि सप्ताह या महीने में कम से कम एक बार तो घर में धार्मिक आयोजन करना ही चाहिए। धैर्य में थोड़ी सी कमी महसूस होगी।
आप हर बार हड़बड़ाहट में आकर मित्रों निर्णय लेते हैं, जिसकी वजह से काम बिगड़ जाते हैं। आपने कई बार गलती की है, एक बार नहीं। मित्रों तो भविष्य की योजनाओं को बहुत ही सीक्रेट रखें और स्टूडेंट्स के मित्रों किसी बात को लेकर आरोप लग सकते हैं। छात्रों पर आपके विद्यालय में आपके टीचर्स आपकी कंप्लेन कर सकते हैं। अपने माता पिता को शिक्षा के कामों में थोड़ा सा सावधान रहना। हे मित्रों, स्टूडेंट्स पूरी तरह से सावधान रहें और बिजनेस में नई शुरुआत अगर आप करना चाह रहे हैं तो एक एक बात को, एक एक पहलुओं को आप ध्यान से समझें। मित्रों, बिजनेस में नई शुरुआत के लिए यह समय फिलहाल तो ठीक नहीं है, लेकिन सोच समझकर मित्रों फैसला लेंगे, कार्य करेंगे तो हो सकता है कि थोड़ी बहुत सफलता मिल जाए। जो जैसे चल रहा है इस वक्त उसे वैसा ही चलने दें। आपके ग्रह तो यही कहते हैं रुकावटों के बावजूद मित्रों आप धीरे धीरे ही सही, लेकिन कामयाबी की ओर कदम बढ़ाएंगे और कामयाब होंगे। ऑफिस में एक्स्ट्रा जिम्मेदारियां आपके ऊपर रहेंगी। परिवार में आपसी तालमेल और मदद की भावना रहेगी। मित्रों, खुशनुमा माहौल रहेगा। मौसम के कारण आपकी सेहत गड़बड़ा सकती है और आयुर्वेदिक चीजों का सेवन ज्यादा से ज्यादा करने की सलाह आपको दी जाती है। जीवन में बदलाव करने के लिए किसी व्यक्ति से मदद और मार्गदर्शन आपको मिल सकता है। मित्रों, आपका हौसला बढ़ाने के लिए यह व्यक्ति मददगार रहेगा जो इस वक्त आपके साथ है और आपका साथ दे रहा है। सीमित विचारों से बाहर निकलकर जीवन में नए नए अवसरों को चुनने और नए नए अवसरों पर ध्यान देने की आपको सलाह दी जाती है। पुरानी बातों के कारण खुद के लिए नकारात्मक महसूस हो सकता है। तो मित्रों, बता देते हैं कि बीती बातें भूल जाओ और आगे का रास्ता ढूंढ लो। हो सकता है कि जिस क्षेत्र में आप हाथ डाल रहे हैं उसमें आपको लाभ ना मिले, लेकिन यह भी स्पष्ट है कि हानि नहीं मिलेगी। अभी मिलने वाला मौका आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लाएगा और यात्रा संबंधित योजना बन सकती है। इस यात्रा से कोई काम पूरा हो सकता है, लेकिन मेहनत भी ज्यादा हो सकती है। मित्रों, रिलेशनशिप में संयम बनाए रखना होगा। लो शुगर और बीपी की तकलीफ आपको हो सकती है। मित्रों, थोड़ा सा धैर्य रखें। स्वास्थ्य के प्रति बिल्कुल लापरवाही न बरतें। तो आइए अब हम आपको बताते हैं कुछ चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। मित्रों, यदि आप खुद का घर बनाना चाहते हैं, खुद का घर खरीदना चाहते हैं, तो एक छोटा सा उपाय। मित्रों, अपने खुद का घर बनाना चाहते हैं और बाधा आ रही है तो एक लाल रंग के कपड़े में छह चुटकी कुमकुम, छह लौंग, नौ बिंदी, छह कोड़िया और नौ मुट्ठी मिट्टी लें। इसके बाद इन सभी चीजों को बांधकर नीचे लिखे मंत्र का 21 बार जाप करें और पोटली को किसी नदी में प्रवाहित कर दें। इस उपाय को करने से आपके घर से संबंधित सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी।
मित्रों मित्रों गैस और कब्ज से राहत पाने के लिए प्रॉपर इलाज लें, क्योंकि इसकी वजह से और भी समस्याएं हो सकती हैं। बता देते हैं कि अपनी निर्णय क्षमता पर विश्वास रखें। फिलहाल आपके पक्ष या परिस्थिति को कोई व्यक्ति समझ नहीं पाएगा और उनके सीमित विचारों के कारण आप खुद को नकारात्मक बना सकते हैं। परिस्थिति बदलने की पूरी क्षमता आप में है। मन में बार बार उत्पन्न हो रहे विचारों पर ध्यान जरूर दें और काम से संबंधित गलतियों की वजह से थोड़ा तनाव हो सकता है, लेकिन नुकसान बिल्कुल नहीं होगा। रिलेशनशिप को मित्रों आपको थोड़ा सा मजबूत बनाने पर ध्यान देना है। रिलेशनशिप की चिंताओं को छोड़कर केवल अपने काम पर ध्यान देने की आवश्यकता होगी और सेहत को सुधारने के लिए अपने रूटीन जीवन में, जीवन शैली में बदलाव करना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। मित्रों बता देते हैं कि किसी करीबी दोस्त से मुलाकात सार्थक रहेगी। चतुराई और समझ से आप मित्रों हर वो महत्वपूर्ण काम निपटा लेंगे जिनमें लंबे समय से रुकावट, विघ्न और बाधाएं आ रही थीं। सामाजिक और धार्मिक कामों में आपका रुझान रहेगा और प्रॉपर्टी के लेन देन से संबंधित गतिविधियां इस वक्त आगे बढ़ेगी। दिन के दूसरे हिस्से में आपको बुरी खबर सुनने को मिल सकती है, जिससे आप दुखी हो सकते हैं। वाणी और मन पर नियंत्रण रखें। मित्रों और फालतू कामों में खर्चा करने से आपका बजट बिगड़ सकता है। आगे कुछ उपाय हम आपको बताने वाले हैं जो चमत्कारी होंगे, अंत तक जरूर देखें। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि जब कोई हाथ और साथ दोनों ही छोड़ डा देता है, तब कुदरत कोई ना कोई उंगली पकड़ डरने वाला बेच देता है। उसी को ईश्वर कहते हैं, उसी को परमात्मा की कृपा कहते हैं। क्योंकि मित्रों, जीवन में अक्सर आपने भी देखा होगा कि जब बहुत ज्यादा दुख आता है, बहुत ज्यादा तकलीफ बढ़ जाती है, तब अचानक से एक एहसास हमें होता है कि हाँ, जीवन में सब कुछ अच्छा है, तो बस उसी एहसास को परमात्मा कहते हैं। तो गुरुजी का यह ज्ञान समझने के बाद आगे बढ़ते हैं। मित्रों, बता देते हैं कि आपको समय की शुरुआत में थोड़ा सा सावधान रहना होगा, क्योंकि आपके और परिवार वालों के बीच किसी छोटी सी बात को लेकर मतभेद होने की आशंका बन रही है। और बता देते हैं कि परिवार में आप सामंजस्य बनाकर रखने में सफल रहेंगे। परिवार के हर एक व्यक्ति की बात को समझेंगे। कोई रुका हुआ खास काम मित्रों अगर आपके पास है तो किसी की मदद से पूरा होने की संभावना है। रुके हुए काम को पूर्ण प्रगति मिलेगी और काम तेजी से आगे बढ़ेगा। बातचीत से परेशानियां सुलझेंगी। मित्रों, यदि आप आपस में बैठकर बातचीत करेंगे तो धीरे धीरे परेशानियां सुलझने लगेगी। और व्हीकल या कीमती चीजों की खरीदारी करने का मन है तो समय बहुत अच्छा है। मित्रों, आपके घर में कोई टू व्हीलर या फोर व्हीलर भी आ सकती है। भाग्य आपका पूरा साथ दे रहा है। बस आपको मित्रों मेहनत करने से बिल्कुल भी नहीं रुकना है। साथ ही आप सभी को बता देते हैं कि धैर्य रखें। मनचाहे काम ना होने पर परेशान होकर बिल्कुल भी रिएक्ट न करें, क्योंकि कभी-कभी मित्रों अगर मन का हो तो अच्छा और न भी हो तो भी अच्छा।
क्योंकि जो हमारे मन का नहीं होता है उसी में हम परमात्मा की खुशी मानकर भुला देते हैं। मित्रों, बता देते हैं कि नजदीकी रिश्तेदारों पर भरोसा रखने से आपसी संबंध मजबूत होंगे, लेकिन आपको बता देते हैं कि भरोसा और उम्मीद दोनों में बहुत फर्क है। आपको उम्मीद किसी से भी नहीं रखना है, मेहनत खुद करनी है और हैसियत से ज्यादा खर्चा करना या उधार लेने से आपका तनाव बढ़ सकता है। कारोबार में किसी योजना पर काम करने से पहले उससे जुड़ी हर तरह की जानकारी हासिल करना जरूरी है और ज्यादा मेहनत करने की भी आपको मित्रों जरूरत है। बता देते हैं कि आपको मित्रों योजना जो है समय रहते बना लेनी है और उन योजनाओं पर जल्द से जल्द अमल करने की सलाह भी आपको दी जाती है। सरकारी नौकरी पेशा लोग अपरिचित इंसान के साथ व्यवहार करते समय सावधान रखें और मित्रों घर की व्यवस्था को लेकर परिवार में तनाव रह सकता है। लव अफेयर्स बदनामी का कारण बन सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा सावधान रहें। मित्रों और घर के बड़े बुजुर्गों की सेहत से संबंधित परेशानी हो सकती है। लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करना है और उचित इलाज आपको लेना है। मेडिटेशन और प्रार्थना के जरिए नकारात्मक सोच को बदलें। मित्रों, आप आध्यात्मिक बातों से जुड़ेंगे तो आपके काम आसानी से आगे बढ़ेंगे और खुद पर विश्वास बनाए रखें, क्योंकि स्वयं पर विश्वास रखना बहुत जरूरी होगा। पुरानी जिन बातों के कारण तनाव है उन्हें दूर करने के लिए प्रयत्न करें और गुस्से को दूर करने के लिए दूसरों की गलतियों को माफ करना सीखें। मित्रों, आप जब तक लोगों को माफ करना नहीं सीखेंगे तब तक आपके जीवन में खुशियां नहीं आएंगी। आपकी एक बहुत बुरी आदत है मित्रों कि आप हर किसी के ऊपर दबाव बनाकर रखते हैं। आप में एक अलग ही प्रकार का अहम है, तो अहम की भावना इस वक्त नहीं आने देना है। जैसा अवसर आपको प्राप्त हो रहा है उसके बारे में जब तक पूरी जानकारी नहीं मिलती है तब तक आगे न बढ़ें। व्यक्तिगत सोच को सुधारने की आवश्यकता है। रिलेशनशिप के लिए यह समय ठीक नहीं है। मित्रों, आपका बदन दर्द बढ़ सकता है। थोड़ा सा आराम पर आपको ध्यान देने की सलाह दी जाती है और इस समय आपको मित्रों शांतिपूर्ण कैसे काम लेना है, किसी के भी ऊपर आपको किसी भी काम का दबाव नहीं डालना है। तो आइए मित्रों, अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे चमत्कारी उपाय जो आपके जीवन में खुशियों की और धन धान्य की बहार लेकर आएंगे। मित्रों, ध्यान से सुनिएगा। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अन्न धन की समृद्धि के लिए हर सिंगार के फूलों को लाल कपड़े में लपेटकर तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से जातक को यदि धन का अभाव है तो वह धीरे धीरे खत्म होना शुरू हो जाता है और अचानक ही धन लाभ के योग बनने लगते हैं। इसके अलावा धतूरे की जड्डी एच को पूजा घर में स्थापित कर दें। साथ ही नियमित रूप से महाकाली के बीज मंत्र क्रेम की रोज एक माला जाप करें। ऐसा करने से धन से संबंधित सभी समस्याएं मित्रों दूर हो जाएंगी। ये तो था पहला उपाय मित्रों।
मित्रों, इस समय कुछ सामाजिक तथा धार्मिक संस्थाओं के प्रति आपका योगदान समाज में आपको एक नई पहचान देगा। किसी पारिवारिक मुद्दे में भी आपकी उपस्थिति विशेष रूप से महत्वपूर्ण रहेगी। इस समय परिस्थितियों में सकारात्मक परिवर्तन आ रहा है, इसका उचित सदुपयोग करें। ध्यान रखें कि किसी नजदीकी रिश्तेदार की वजह से धन की हानि होना संभव है, इसलिए लेन देन करते समय लापरवाही बिल्कुल न करें। और मित्रों, घर के बुजुर्गों के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की जरूरत है। यह समय किसी भी यात्रा को करने के लिए उचित नहीं है। कार्य क्षेत्र में आय के साधनों में वृद्धि होगी, परंतु साथ ही खर्चों की भी अधिकता रहेगी। इस समय को किसी नजदीकी मित्र की सलाह से आपका कोई रुका हुआ कार्य संपन्न हो सकता है एवं नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए कुछ ट्रांसफर संबंधित योग बन रहे हैं, जिनमें तरक्की भी संभव है। परिवार में खुशी भरा माहौल रहेगा, परंतु ध्यान रखिए कि बाहरी संबंध आपके घर परिवार की सुख शांति में बाधा डाल सकते हैं। दूषित पानी और खान पान की वजह से पेट संबंधित दिक्कतें उत्पन्न हो सकती हैं। मित्रों, दिनचर्या को संयमित रखना आवश्यक है। देखा जाए तो घर में अनुशासित तथा व्यवस्थित माहौल बना रहेगा और पति पत्नी के आपसी संबंधों में कुछ तकरार हो सकती है।